हेलो, नमस्कार। आपका बहुत बहुत स्वागत है aajtak radio के weekly health show hello doctor में, जहां बात होती है आपकी और हमारी सेहत की। आज के एपिसोड में हम एक अहम मुद्दे पे बात करने वाले हैं। monsoon का वक्त चल रहा है, आए दिन बारिश लगातार हो रही है। ऐसे में बहुत से लोगों को acide refluxes, नोजिया, ब्लोटिंग की समस्या बढ़ी हुई महसूस होती है। इसी मुद्दे पे आज बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं doctor Pankaj Gupta, consultant gastrointestinal surgeon, robotic and minimal access, Manipal hospital, Dwarka. Hello doctor, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे शो में।
Hi Chetna, thanks for calling me.
ये
आपके सभी देखने वालों को, सुनने वालों को मेरी तरफ से नमस्कार।
जी डॉक्टर पंकज, जैसे ही monsoon शुरू होता है, यूँ तो हमारे लिए, बच्चों के लिए काफ़ी अच्छा मौसम इसको, और क्योंकि दिल्ली में बहुत ज़्यादा हीट वेव चल रही थी, अक्रॉस ऑल ओवर इंडिया बहुत ज़्यादा हीट वेव का माहौल था, तो बारिश का आना फेल्ट सो गुड एंड बिल्कुल वरदान जैसा लग रहा था। बट monsoon के साथ ही बहुत सी बीमारियां भी आ जाती है। फिर चाहे हम स्किन एलर्जीज़ की बात करें या ब्रोंकाइटिस, खांसी ज़ुकाम की बात करें, एकदम से स्पाइक होता है। इस बार मुझे काफ़ी इंटरेस्टिंग बातचीत के दौरान और रिसर्च के दौरान पता लगा कि बहुत से लोग monsoon में acide refluxes, ब्लोटिंग की समस्या को भी ज़्यादा बढ़ा हुआ महसूस करते हैं, एक्सपीरियंस करते हैं। तो क्या ऐसा होता है वास्तव में, और अगर होता है तो क्यों होता है?
चेतना जी, आपने बिल्कुल ठीक रिसर्च किया है। एक्चुअली क्या होता है, जैसे आपने खुद बताया कि इतनी गर्मी थी, इस बार तो गर्मी ज़्यादा ही थी, काफ़ी लोगों को, इनफैक्ट मुझे भी अपने एसी चेक कराने पड़े कि एसी में तो ख़राब नहीं है कि आ, या सही में they were not functioning and this greenery and all was big respite for everyone.
हम्म। हाँ। या
But actually क्या होता है कि इस monsoon में जैसे हमें रिस्पाइट मिला, ऐसे बैक्टीरिया एंड वायरसेस को भी रिस्पाइट मिलता है।
हम्म।
बैक्टीरिया और वायरसेस के लिए जो ये ह्यूमिडिटी है इस समय, ये उनको भी फ्लरिश करने में बहुत हेल्प करती है।
उनको भी ये मौसम पसंद आता है।
उनको भी ये मौसम पसंद है। तो वो हमारे के ऊपर, जैसे कि हम इस मौसम में हमें लगता है ना कि हम कुछ पकोड़े खाएं, गोलगप्पे खाएं, जलेबी खाएं, तो बैक्टीरिया एंड वायरसेस भी फिर अपना खाना ढूंढने के लिए वो भी ज़्यादा फ्लरिश करते हैं, वो भी हमारी बॉडी पे अटैक करते हैं।
हम्म। <laughs> अटैक। हम्म।
तो हमारी बॉडी में बैक्टीरिया होते हैं, गट में तो बहुत ज़्यादा बैक्टीरिया होते हैं, बट गट में दो तरह के बैक्टीरिया होते हैं।
हम्म। हम्म। एग्जैक्टली, वहाँ अब मैं वही मेरे जहन है, मैंने कहा हमने तो पढ़ा था कि गुड बैक्टीरिया होता है, अब ये कर क्या रहा है फिर अगर ये इतना acide refluxes हो रहे हैं तो।
हाँ, बिल्कुल ठीक।
हम्म।
बेसिकली दो तरह के बैक्टीरिया होते हैं, जैसे मैं आपको बोल रहा था हमारी गट में, एक गुड बैक्टीरिया, एक BAD बैक्टीरिया।
हम्म। ओके।
जो गुड बैक्टीरिया है That is very essential for maintaining good active digestive system of our body.
Okay.
जो BAD बैक्टीरिया है वो हार्मफुल होता है।
हम्म।
तो इस मौसम में जब ह्यूमिडिटी में जब बैक्टीरिया एंड वायरसेस दोनों फ्लरिश कर रहे हैं, तो जब BAD बैक्टीरिया हमारी बॉडी के अंदर जाता है, बॉडी के अंदर बैक्टीरिया जाता है तो फूड, पानी, कॉन्टेमिनेटेड वाटर होता है इस सब में।
हम्म।
तो जब वो हमारी बॉडी में जाता है तो एक तो BAD बैक्टीरिया को डैमेज, गुड बैक्टीरिया को डैमेज करता है BAD बैक्टीरिया।
अच्छा।
सेकेंडली, जब भी हमारी बॉडी में जाता है, हमारी बॉडी में बीमारी करता है, तो हम क्या करते हैं, हम या तो डॉक्टर के पास जाते हैं या फिर केमिस्ट के पास जाके दवाइयाँ खाते हैं।
दवाएं ले लेते हैं।
और एंटीबायोटिक तो you know हम लोग शायद पानी से भी ज़्यादा एंटीबायोटिक यूज़ करते हैं।
<laughs>
तो जब ये एंटीबायोटिक लेते हैं, इस BAD बैक्टीरिया को जो हमारी बॉडी में गया है, तो ये जो गुड बैक्टीरिया है उसको और ज़्यादा हार्म पहुंचाता है।
हम्म। अच्छा।
तो जो गुड बैक्टीरिया है उसको तो डबल you know डबल मेहनत, उसको डबल डबल अटैक हो गया, उस कम हो गया।
मेहनत करनी पड़ जाती है, उसके ऊपर डबल लोड पड़ रहा है। हम्म।
एक तो BAD बैक्टीरिया की वजह से उसने गुड बैक्टीरिया को ख़त्म किया, दूसरा जो हमने BAD बैक्टीरिया को भगाने के लिए किया उसकी वजह से वो कम हो गया।
हम्म। हम्म।
तो इसकी वजह से ये सब बीमारियां हमारी बॉडी में बढ़ जाती है। और जीआई ट्रैक्ट में nausea, vomiting, gastrointestinal diseases, digestive diseases, rotavirus, salmonella typhi, hepatitis A, hepatitis E, leptospirosis, ये सब चीज़ें बढ़ जाती हैं।
हम्म। हम्म। hmm.
तो इन सब बीमारियों के मैक्सिमम जो सिम्टम्स होते हैं ना, acidity, फीवर, रिफ्लक्स, तो ये सब बढ़ जाते हैं।
हम्म। ओके। अ, हम लोग गुड बैक्टीरिया और BAD बैक्टीरिया वर्ड का जिक्र कर रहे थे, क्या आप प्लीज़ नेम भी बता सकते हैं कि क्या नाम है इनके?
I think this podcast is you know for the common people, so I think bad bacteria I already told you कि leptospirosis, salmonella typhi, rotavirus, hepatitis A, hepatitis E, ये सब BAD बैक्टीरियाज है।
hmm. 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 right. hmm.
गुड बैक्टीरियाज आई थिंक वो कॉमन पीपल के लिए I think it will be too much you know to going into detail.
अच्छा।
All I can tell you is I think to flourish the good bacteria in our gut we need what we call as probiotics.
Hmm.
One is antibiotics, मतलब जो बैक्टीरिया को मारता है उसको हम एंटीबायोटिक बोलते हैं। एक प्रोबायोटिक यानी कि जो बैक्टीरिया को फ्लरिश करने में हेल्प करता है।
फ्लरिश करने में हेल्प करता है।
हम सब जानते हैं प्रोबायोटिक, टीवी पे भी ऐड आते हैं प्रोबायोटिक्स के।
राइट, ड्रिंक्स वगैरह।
सो बेसिकली प्रोबायोटिक बैक्टीरिया को बढ़ाता है हमारी बॉडी में, but those are the good bacteria.
हम्म। हम्म।
उसमें प्रोबायोटिक्स में सबसे अच्छा जैसे हमारे हमारी जो हम लोग हमारी जो ईटिंग लाइफस्टाइल है उसमें मैं नाम लूँगा, मैं अननेसेसरी इंग्लिश नेम्स नहीं यूज़ करना चाहूँगा। योगर्ट, दही, बटर मिल्क, ये सब चीज़ अगर हम अपनी डाइट में इंक्रीज़ करें तो बैक्टीरिया जो फ्लरिश, गुड बैक्टीरिया जो हमारी गट में फ्लरिश, जो हमारी बॉडी के लिए एसेंशियल है, वो फ्लरिश होता है।
दही। हम्म। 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 ठीक है। और लेकिन बहुत से लोग जो बटर मिल्क या दही जैसे प्रोडक्ट्स कंज्यूम भी करते हैं, वो लोग भी acidity की बहुत शिकायत करते हैं।
हाँ हाँ।
एक थोड़ा सा मैं समझना चाह रही थी कि monsoon से इतर किसी भी व्यक्ति को जब acidity की परेशानी हो रही है, gas बनना जिसे हम आम भाषा में कहते हैं, तो उसके क्या कारण होते हैं?
हम्म हम्म उसके कारण जैसे आपने बोला कि डेयरी प्रोडक्ट्स को लोग काफ़ी ज़्यादा ब्लेम करते हैं हमारे यहाँ पे। क्यों ब्लेम करते हैं?
हम्म।
I fail to understand. हाँ, obviously if you eat you know rabri वाला दूध, फुल क्रीम मिल्क, उसमें क्या होता है, ऑयल फैट ज़्यादा होता है, they are difficult to digest, but in moderation everything is good.
हम्म। hmm. हम्म।
अगर आप टोन मिल्क लेते हैं, पेस्चराइज मिल्क लेना बहुत ज़रूरी है। अगर हम रॉ मिल्क को हम कंज्यूम करेंगे तो उसका कंटेमिनेशन के चांसेस ज़्यादा है, हमारी बॉडी में नुकसान होने के, स्पेशली जीआई ट्रैक्ट में, गट में नुकसान होने के चांसेस ज़्यादा है।
अच्छा। हम्म।
तो आप वेल कुक्ड लीजिए, पेस्चराइज प्रोसेस मिल्क लीजिए, लो फैट लीजिए एंड इन मॉडरेशन।
हम्म।
ऐसा नहीं कि आप एक गिलास सुबह भी लिया, दोपहर में भी लिया, रात को सोने रात को सोने से पहले तो बिल्कुल नहीं लेना चाहिए।
ठीक है। अच्छा।
रात को सोने से पहले क्योंकि हैवी फूड digestion में थोड़ी सी दिक्कत तो करता है।
हम्म।
क्रीमी अगर हम मिल्क लेंगे तो I think अगर रात को मिल्क लेना तो इवनिंग टाइम में लो, जिससे कि आपको थोड़ा सा digestion के लिए बॉडी को टाइम मिल जाए।
हम्म। किसी भी इंसान के METABOLISM के बहुत फ़ास्ट होने या बहुत स्लो होने के कारण क्या होते हैं?
फ़ास्ट होने के कारण जो मेटाबॉलिज्म के होते हैं, कुछ तो बीमारियों में मेटाबॉलिज्म फ़ास्ट होता है।
अच्छा।
पेनक्रियास के कुछ डिसीज़ हैं, लीवर के डिसीज़ेस हैं, थायराइड है, इन सब चीज़ों से मेटाबॉलिज्म में फ़र्क पड़ता है।
हम्म।
तो उसके लिए बेसिकली अगर ऐसी कंडीशन होती है जो हम टिपिकल जनरल पब्लिक के लिए, जनरल हमारी सोसाइटी के लिए बात करें, तो उन डिसीज़ के लिए अगर मेटाबॉलिज्म में आपका प्रॉब्लम लग रही है तो I think you should consult a doctor.
हम्म। Okay.
मैं यहाँ पे कुछ बोलूँ उसके बेसिस पे कोई अपने आप सेल्फ मेडिकेशन करे, that's not advisable.
हम्म।
तो उसके लिए बेसिकली अगर हमें लगता है छोटा छोटा सी दिक्कत तो सब किसी को होती है, gas कभी कभी किसी को होता होता है। हम लोग एक और चीज़ मैंने नोटिस की कि हम लोग जो ये gas की दवाई, पेट में कोई भी दिक्कत होती है तो हम क्या बोलते हैं कि gas हो गया।
gas की दवाएं हैं, apart from that there are drinks जो मार्केट में बिकते हैं, सैशेज वगैरह, जिनको लोग पानी में मिलाकर पी लेते हैं उस वक्त, और I think वो इंस्टेंटली तो रिलीफ दे भी देती है।
True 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 true, but they are counter productive.
हाँ। अच्छा।
In fact monsoon में हम लोग बोलते हैं एडिटेड ड्रिंक्स नहीं लेनी चाहिए।
हम्म।
जो सेशे की आप बात कर रहे हैं, probably if I am getting it right, वो भी एडिटेड ड्रिंक्स की कैटेगरी में आ जाते हैं।
हम्म। हम्म।
कार्बन डाइऑक्साइड जैसे हमारी जो जो FIZZY ड्रिंक्स है, FIZZY drinks good bacteria को मारती है,
Correct, correct. हम्म हम्म। FIZZY drinks good bacteria को मारती है।
मारती है, गुड बैक्टीरिया के लिए हार्मफुल होती है।
अच्छा।
तो और उससे स्टमक में कार्बन डाइऑक्साइड गई तो ऑब्वियसली ब्लोटिंग के सेंसेशन तो आएगी।
ओके। हाँ। हम्म।
हमें कई बार वो लगता है कि हमें बर्प आ गया तो we feel psychologically better, but वो बर्प क्यों आया?
हम्म।
क्योंकि हमने गैस कार्बन डाइऑक्साइड स्टमक में बनाई। या तो ऑलरेडी एडिटेड ड्रिंक्स ले लें जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड है लिक्विड फॉर्म में, या उसको हमने लिक्विड फॉर्म में बना लिया शैशे डाल के।
अच्छा। हम्म। हम्म। हम्म।
अल्टीमेटली है तो वो carbon dioxide and aerated drink है ना।
हम्म।
We might feel bad, we might feel good कि बर्प आ गया, हम अभी Better.
हम्म। We have burped. हम्म।
उसका मुझे लगता है कि हार्मफुल इफेक्ट ज़्यादा होता है, साइकोलॉजिकली बेनिफिट <laughs> होता है, जिसको आप जैसे अभी कुछ देर पहले हम बात कर रहे थे कि प्लेसिबो इफेक्ट वो ज़्यादा होता है।
हाँ। हम्म। ओके, मतलब आइडियली कोई ऐसा बेनिफिट है नहीं उन ड्रिंक्स को लेने का और वो सच में आपकी गैस्ट्रिक इश्यूज को सॉर्ट कर नहीं रही है।
I don't think so, most of time नहीं करती है।
ओके, ठीक है। अगला सवाल अ, पे चलते हैं कि गैस्ट्रिक इश्यूज जितने भी लोग एक्सपीरियंस करते हैं, अ, क्या अ, ये साइन हो सकता है किसी बड़ी प्रॉब्लम का भी? अगर रेगुलर बेसिस पे लोग अ, बहुत से लोग होते हैं जिन्हें अ, रोज़ाना कुछ थोड़ा बहुत खाने पर भी, या बहुत से लोग होते हैं जिन्हें कुछ ना खाने पर भी गैस्ट्रिक इश्यूज होते हैं, अगर ये रेगुलर हो रहे हैं तो क्या इन पे ध्यान देना चाहिए उस तरह कि ये किसी बड़ी बीमारी की तरफ जा रहे हैं या संकेत कर रहे हैं?
ऑब्वियसली जैसे मैं भी आपको बोल भी रहा था कि एक्चुअली क्या होता है कि हम लोगों की एक टेंडेंसी है कि पेट की कोई भी बीमारी हो, चाहे गॉल ब्लैडर स्टोन हो, चाहे पेनक्रियास की कोई बीमारी हो, चाहे लीवर की कोई बीमारी हो, चाहे स्टमक की गट की प्रॉब्लम हो, हमारे सबसे पहले अगर पेट में हमें कोई भी दिक्कत होती है हम बोलते हैं गैस हो गई है।
हम्म। हम्म।
तो वो सब समय गैस नहीं बोल सकते उसको, छोटी मोटी गैस तो सब किसी को, इंडाइजेशन किसी को भी हो सकता है, बट अगर कोई प्रॉब्लम परसिस्ट कर रही है तो मुझे लगता है हमें डॉक्टर को कंसल्ट करना चाहिए।
हम्म।
जैसे भी हम ड्रिंक्स में खाने की बात कर रहे थे तो उसमें जैसे कि FIZZY ड्रिंक्स मैंने कहा अवॉइड करनी चाहिए।
हम्म।
कुछ होम रेमेडीज़ की हम बात करने की कोशिश कर रहे थे, शायद जो हम शैशे की बात कर रहे थे, कुछ होम रेमेडीज़ हैं जो कि रियली हेल्पफुल होती हैं, जो हमारे इम्यून सिस्टम को बढ़ाती हैं, गुड बैक्टीरिया को प्रमोट करती हैं।
हम्म। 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 अच्छा।
गट में एंटी इन्फ्लामेटरी बेनिफिट होता है उसका, जैसे कि जिंजर, honey, turmeric, they have antioxidants, they have anti inflammatory properties.
हम्म। अच्छा। Honey. hmm. ठंडा ठंडा दूध भी बहुत से लोग कहते हैं कि जब गैस बन रही हो तो थोड़ा थोड़ा सिप सिप करके ठंडा दूध पीना चाहिए।
ठंडा is basically I told you कि मिल्क is complete food.
Hmm.
Milk is a complete food. ठंडा और गर्म it's personal choice. I don't think ठंडा और गर्म will make any difference.
अच्छा, ओके।
<laughs>
आजकल बहुत से जो छोटे बच्चे हैं उन्हें भी gas की समस्या हो रही है। मतलब मेरे पेरेंट्स अक्सर मैं उनको बोलते हुए सुनती हूँ कि हमें तो gas की बीमारियाँ इस उम्र पे आके हो रही है, तुम्हारी जनरेशन को या तुमसे भी छोटी जनरेशन अभी से ये सब एक्सपीरियंस कर रही है। ऐसा क्या कारण है कि अब करंट टाइम में यंगर जनरेशन भी इस तरह की प्रॉब्लम्स फेस कर रही है?
आ, मैं काउंटर क्वेश्चन पूछूँ आपसे, आप जब छोटे थे या मैं जब छोटा था, हम कितना ये स्ट्रीट फूड या जंक फूड हमें कितना हम हम कितना खाते थे?
हम्म। हम्म।
Once in a blue moon ही होता था जब हमें बाहर का खाना हमें दिया जाता था।
Correct, correct. हम्म।
आजकल की जनरेशन को पिज़्ज़ा व्हाटएवर कोई भी जंक फूड, आउटसाइड फूड बहुत फ्रिक्वेंटली खाते हैं।
Fried food, cheesy.
Fried food, pizzas, chillies and all काफ़ी खाते हैं, एरेटेड ड्रिंक्स काफ़ी लेते हैं।
Hmm. हम्म।
तो चॉकलेट्स, मुझे याद है कि जब हमारा बर्थडे होता था तो हमें चॉकलेट्स मिलती थी। तो एक बच्चों में इम्यूनिटी कम होती है, बच्चे का ये जो खाना है ये थोड़ा सा ख़राब हुआ है।
हम्म। हम्म।
दूसरा, बच्चे तो बच्चे होते हैं, वो हैंड हाइजीन को उतना अच्छे से मेंटेन नहीं करते हैं। अच्छा, आप उनको कितना भी बोलो, स्कूल में है, प्लेग्राउंड में है, टिफ़िन खोला और खाया, जो प्लेग्राउंड के बैक्टीरिया है वो भी उनके साथ अंदर गए।
हम्म। ठीक है। हम्म।
तो ये सब रीज़न है कि बच्चों में ये सब प्रॉब्लम्स बढ़ गई है अभी।
Okay. Uh, as we say in medical science that prevention is always better than cure. Uh, क्या हम uh, कोई ऐसे uh, पाँच से छः कुछ घरेलू नुस्खे तरीके या घरेलू ना भी इन जनरल हम अपने लाइफस्टाइल में किस तरह के बदलाव कर सकते हैं जिससे गैस्ट्रिक इश्यूज़ को अवॉइड किया जा सके?
एक तो मैं हम बोलते हैं green leafy vegetable is very good for our health, but monsoon में मैं इसको लिए कहता हूँ कि हमें ग्रीन लीफी वेजिटेबल अवॉइड करनी चाहिए।
Okay. हम्म।
आप पूछोगे ऐसा पहली बार सुना है कि कोई कह रहा है कि डॉक्टर कह रहा है कि ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स मत खाओ।
हम्म।
monsoon में कंटेमिनेटेड वाटर होता है तो ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स में बैक्टीरिया की ग्रोथ बढ़ जाती है, ह्यूमिड एनवायरनमेंट होता है।
हम्म। करेक्ट।
तो what I am saying कि raw green leafy vegetables specially during monsoon and rainy season जब कंटेमिनेशन का चांसेस है तो उसको अवॉइड करना चाहिए। अगर उन्हें खानी है तो हमें अच्छे से उसको वॉश करके खानी है।
हम्म।
सेकंड, पानी। पानी या तो बॉइल्ड हो, best is the boiled water.
Hmm.
Boiling ये नहीं कि हमने just two three minutes boil कर लिया, at least five to ten minutes boil होना चाहिए।
अच्छा।
या अगर बॉइल्ड वाटर हम आज की fast लाइफ में अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं तो फिर आरओ या फिल्टर वाटर या Packed water, if we are out somewhere, हम कहीं से भी पानी नहीं पीना चाहिए हमें जिसके सोर्स के बारे में हम वेरीफाई ना कर पाएँ कि वो ठीक है, तो उस केस में फिर ये पैक्ड वाटर हमें लेना चाहिए।
हम्म। hmm. हम्म। ठीक है।
ऑयली फैटी फूड अवॉइड करना चाहिए।
हम्म।
Raw food as a set avoid करना चाहिए।
हम्म।
हनी, जिंजर, टर्मरिक, इन सब चीज़ों का इंटेक बढ़ाना चाहिए।
ओके।
बेसिकली ये कुछ चीज़ें हैं जो कि हमें डाइट में चेंज करनी चाहिए to avoid GI problems specially during monsoons.
ठीक है। Okay. Cure पे भी मैं ऐसा थोड़ा जानना चाहती थी कि जब आपके पास कोई पेशेंट आता है इस बीमारी को लेके, इस परेशानी को लेके, तो क्या चीज़ें हैं, किस तरह का इलाज है जो प्रोसेस आप आपका रहता है उसके साथ treatment का?
Okay, सो मैक्सिमम केसेस में इलाज की ज़रूरत नहीं होती है।
हम्म।
अगर ट्वेंटी फोर फोर्टी एट आवर्स तक सिम्टम है तो कई बार हमें इलाज की भी ज़रूरत नहीं होती। बहुत सारे जो ये बैक्टीरिया जो वायरसेस हैं, रोटा वायरस एंड ऑल, ये सेल्फ लिमिटिंग होते हैं।
अच्छा।
बॉडी टेक्स केयर। अगर हमारा इम्यूनिटी ठीक है तो हमें इलाज की ज़रूरत नहीं होती।
हम्म।
अगर सिम्टम्स फोर्टी एट आवर्स से ज़्यादा परसिस्ट करते हैं तो हमें दवाइयों की ज़रूरत होती है।
हम्म।
कई बार हमें वायरसेस के लिए तो दवाई होती नहीं है मोस्ट ऑफ टाइम्स।
हम्म।
अभी हमने कोरोना में देखा, वो भी एक वायरस था, दवाई नहीं होती है। बैक्टीरिया के लिए होती है, जैसे टाइफाइड होता है उसके लिए हम दवाई देते हैं।
हम्म।
हेपेटाइटिस ए और ई वायरस है, उसमें भी मैक्सिमम टाइम जो हमारे लीवर को डैमेज करता है हेपेटाइटिस ए एंड ई, उसमें मैक्सिमम टाइम दवाई की ज़रूरत नहीं होती। सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट सबसे इंपॉर्टेंट है, हाइड्रेशन मेंटेन करना।
ओके।
बॉडी में हाइड्रेशन एडिक्वेट होना चाहिए। पानी हमारी बॉडी से टॉक्सिन्स भी निकालता है।
हम्म।
अगर वॉमिटिंग हो रही है, परसिस्टेंट है, रिकरेंट लूज स्टूल्स हो रहे हैं, तो हमारी बॉडी से वाटर का आउटफ्लो होता है। उससे क्या होता है, हमारी बॉडी में डिहाइड्रेशन होती है, तो हमें हाइड्रेशन मेंटेन करनी पड़ती है।
ओके। ठीक है।
वो हमें घर पे भी करनी चाहिए। अगर इनिशियली हमें लगा परसिस्टेंट वॉमिटिंग है, लूज स्टूल्स है, तो कोकोनट वाटर हुआ, दाल का पानी है, फिल्टर्ड पानी है, इन सब चीज़ों का हमें इंटेक बढ़ाना चाहिए।
हम्म। ठीक है।
अगर इसके बाद भी हमें लगता है कि हमारा प्रॉब्लम परसिस्ट कर रही है, देन हमें डॉक्टर के पास जाना चाहिए। उसमें कई बार हमें फ्लूइड सप्लीमेंट देना पड़ता है, जिसको हम आईवी फ्लूइड्स बोलते हैं, कि हम ग्लूकोज चढ़ाना जिसको हम बोलते हैं कि फ्लूइड देते हैं बेसिकली।
हम्म।
कई बार जैसे कि टाइफाइड है, वो भी एक बैक्टीरियल डिसीज़ है जो इस सीज़न में काफ़ी होता है।
हम्म।
सेल्मोनेला है, सेल्मोनेला टाइफाइड ही हो गया, लेप्टोस्पायरोसिस हो गया, ये भी एक बैक्टीरियल डिसीज़ है जो इस सीज़न में काफ़ी होता है। इसमें कई बार हमें पेशेंट को एडमिट करके हॉस्पिटल के एडमिशन्स का भी रेट काफ़ी बढ़ जाता है अनफॉर्चुनेटली ड्यूरिंग दिस सीज़न, और हमें एंटीबायोटिक्स और या बाकी सप्लीमेंट्री ट्रीटमेंट देना पड़ता है।
हम्म। हम्म। ठीक है। तो अब बेसिकली अपना monsoon में अपना ख़ास ख्याल रखिए और किसी भी तरह की दवाई लेने से पहले अ, मुझे लगता है कि डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करना चाहिए, कहीं पता लगे कि वो दवाई उल्टा असर कर रही है आपके गुड और BAD बैक्टीरियाज में कंफ्यूज होके।
हम्म, हम्म, हम्म। हाँ, बेसिकली मैं ये नहीं बोलूँगा कि हर छोटी बीमारी के लिए हमें डॉक्टर के पास जाना चाहिए, उसकी ज़रूरत नहीं होती।
हम्म।
थोड़ा सा हमें नोज़िया हुआ तो हमें, या थोड़ा सा बुखार आया तो आई थिंक जो ओवर द काउंटर मेडिकेशंस होती हैं, जो truly over the counter medications हैं, जो गवर्नमेंट ने ओवर द काउंटर उनको किया हुआ है, जो कि कोई भी जाके केमिस्ट की शॉप से ले सकता है विदाउट प्रिस्क्रिप्शन, तो it has some meaning, like paracetamol, like gas की कोई दवाई अगर बाई चांस हो तो most of time over the counter नहीं होती है, बट इनिशियल अगर हमें लगता है कि हमारे सिम्टम्स इम्प्रूव नहीं कर रहे हैं in you know reasonable time, then we should consult a doctor.
हम्म। hmm. hmm. हम्म। hmm. Okay, ठीक है। तो monsoon में अपनी गट हेल्थ का ख़ास ख्याल कैसे रखा जाए, क्या चीज़ें हैं जो आप रेगुलर कंज्यूम कर सकते हैं ताकि आपको नोज़िया, ब्लोटिंग, acidity जैसी परेशानियां न हों, और FIZZY ड्रिंक्स से अ, क्यों दूर रहना चाहिए, इस पर हमारी बात हुई डॉक्टर पंकज से। hello doctor के साथ जुड़े रहिए ऐसे ही और एपिसोड्स के लिए। नमस्कार, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you, thank you for calling me.